सो, आज का हमारा टॉपिक है Electron transport chain. पिछली हमने दो वीडियोस में डिस्कस किया था ग्लाइकोलिसिस को और सेकंड पे क्रेब्स साइकिल को। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखी है जल्दी से जाकर देख लीजिए। मैं आई बटन पे नोटिफिकेशन दे रही हूँ, जल्दी से प्रेस कीजिए और, अ, वॉच द फुल वीडियो। सो जैसे कि आपको ये नज़र आ रही है साइकिल जो मैंने ड्रॉ की है Electron transport chain की, इसे हम डिटेल में डिस्कस करेंगे, लेकिन उससे पहले हम लोगों ने देखना है कि Electron transport chain में हमने करना क्या है। सो, इस पोर्शन को पहले डिस्कस करते हैं। सबसे पहले हमने ग्लाइकोलिसिस में जो डायरेक्ट एटीपी बनाई थी वो कितनी थी? दो। क्रेब्स साइकिल में हमने कितनी एटीपी बनाई थी डायरेक्ट? वो भी दो। लेकिन रिड्यूस्ड एटीपी जो बनी थी ग्लाइकोलिसिस में वो थी टू एन ए डी एच और क्रेब्स साइकिल में एट एन ए डी एच बने थे और two F A D H two बने थे। अब इन्हीं रिड्यूस्ड फॉर्म को हमने डायरेक्ट फॉर्म में कन्वर्ट करने के लिए Electron transport chain में इन सबको पुट करेंगे और उससे एटीपी एनर्जी को जनरेट करेंगे। सो, यही जो पोर्शन है ये जाएगा Electron transport chain में और एटीपी को जनरेट करेगा। ये है कि माइटोकॉन्ड्रियल इनर मेम्ब्रेन में जो है ये Electron transport chain का प्रोसेस परफॉर्म किया जाता है। सो, ये जो एन ए डी एच है ये कन्वर्ट होगी इनटू एन ए डी प्लस, ये स्केप करेगी टू electrons को और हाइड्रोजन को। हाइड्रोजन जो है ये चली जाएगी इनटू matrix में और जो टू electrons है वो पास आउट करेंगे इनटू डिफरेंट कॉम्प्लेक्सेस में। यहाँ पर चार कॉम्प्लेक्सेस हैं Electron transport chain में। हर कॉम्प्लेक्स के अंदर डिफरेंट प्रोटीन्स जो है वो रखी गई हैं ताकि एक स्टेप से दूसरे स्टेप में इलेक्ट्रॉन को ट्रांसफ़र किया जा सके। तो यहाँ पर है ये कॉम्प्लेक्स वन, कॉम्प्लेक्स टू, कॉम्प्लेक्स थ्री और कॉम्प्लेक्स फोर। अब हमने यहाँ से जो इलेक्ट्रॉन को निकाला था वो जाएगा इनटू कॉम्प्लेक्स वन में। कॉम्प्लेक्स वन में जो प्रोटीन प्रेजेंट्स हैं इसके बाद जाएगा यही इलेक्ट्रॉन यूबिक्विनॉन के पास। यूबिक्विनॉन के पास होते हुए ये जाएगा कॉम्प्लेक्स टू में। अब इसी कॉम्प्लेक्स में एफ ए डी एच टू जो कि क्रेब्स साइकिल में बना था, इससे भी हमने एटीपी को जनरेट करना है। तो ये भी अपने electrons जो है वो कॉम्प्लेक्स टू को देगा और यहाँ से ट्रैवल करेंगे electrons यूबिक्विनॉन के पास। अब यूबिक्विनॉन जो है ये कोएंजाइम है, बाकी जो कॉम्प्लेक्सेस में प्रेजेंट है वो सब प्रोटीन्स हैं सिवाय इस यूबिक्विनॉन की, यही सिर्फ कोएंजाइम है, बाकी सब जो है कॉम्प्लेक्सेस में प्रोटीन प्रेजेंस हैं। अब यूबिक्विनॉन के पास कॉम्प्लेक्स वन और कॉम्प्लेक्स टू की electrons हैं जो कि ट्रांसफ़र करेगा इनटू कॉम्प्लेक्स थ्री की प्रोटीन के पास। देन यहाँ से इलेक्ट्रॉन जो है वो ट्रांसफ़र होंगे टू साइटोक्रोम सी के पास। नेक्स्ट ये जाएंगे कॉम्प्लेक्स फोर के पास।
यहाँ से जो इलेक्ट्रॉन लास्ट एक्सेप्टर है वो है ऑक्सीजन। यहाँ से कॉम्प्लेक्स फोर से जो इलेक्ट्रॉन निकलेंगे वो जाएंगे ऑक्सीजन के पास, ऑक्सीजन इनको कैच आउट कर लेगा और बना लेगा वाटर मॉलिक्यूल। सो, इसके बाद हम लोग डिस्कस करेंगे केमियोसिस को। ये डिटेल में जो है आपको पता चल जाएगा कि इलेक्ट्रॉन जो है कैसे ट्रांसफ़र होते हैं फ्रॉम वन प्लेस या वन कम्प्लेक्स दूसरे कम्प्लेक्स में। सो, ये है हमारे पास केमियोसिस का प्रोसेस। यहाँ पर मैंने माइटोकॉन्ड्रियल की जो है ये स्ट्रक्चर बनाया है जिसमें जो आउटर मेम्ब्रेन है वो ये बाहर वाली है और ये जो इनफोल्डिंग हुई हुई है ये इनर मेम्ब्रेन है। जो इनर और आउटर के जो मिड का जो पार्ट है उसे हम कहेंगे इंटर मेम्ब्रेन स्पेस, और जो इनर मेम्ब्रेन का अंदर वाला पार्ट है इसको हम कहेंगे matrix. जबकि electron transport chain जो है ये इनर मेम्ब्रेन में ये इन फोल्डिंग्स में होती है, जिसको हमने इसको जूम करके इसका स्ट्रक्चर बनाया है। अब सबसे पहले ये है matrix, ये है इनर मेम्ब्रेन, ये है inter membrane space. Inner membrane जो है यहाँ पर जो है एटीपी की जनरेशन होती है, मतलब electron transport chain जो है वो परफॉर्म किया जाता है। यहाँ से जो एनएडीएच है वो स्प्लिट होगा, टू electrons इसके एस्केप हो जाएंगे, हाइड्रोजन या प्रोटॉन है वो matrix में चले जाएंगे। टू electrons जो हैं वो जाएंगे इनटू कम्प्लेक्स वन में, यहाँ से जाएंगे इनटू यूबी क्विनॉन जो कि कोएंजाइम है। अब कम्प्लेक्स टू में क्या होता है, एफ ए डी एच टू जो है ये भी अपने आप को स्प्लिट करता है, हाइड्रोजन जो है ये matrix को दे देता है और इलेक्ट्रॉन जो है ये यूबीक्विनॉन को दे देता है। अब यूबीक्विनॉन के पास दोनों कम्प्लेक्स वन और कम्प्लेक्स टू के electrons हैं जो कि ट्रेवल करेगा to complex three, then travel करेगा अपने electrons to cytochrome C and then last into cytochrome four. अब ये इलेक्ट्रॉन जो कम्प्लेक्स फोर से आए हैं उसको कैच आउट करेगा ऑक्सीजन, और ऑक्सीजन जो है टू हाइड्रोजन और टू इलेक्ट्रॉन के साथ मिलके बना देगा वाटर मॉलिक्यूल। अब जो हाइड्रोजन है उसकी कंसंट्रेशन matrix में बहुत ज़्यादा होती है, क्यों? क्योंकि एन ए डी एच से जो है वो हाइड्रोजन या प्रोटॉन निकल के matrix में ही जाते हैं और एफ ए डी एच टू से भी हाइड्रोजन निकल के matrix में ही जाते हैं, जिसकी वजह से matrix में जो है वो हाइड्रोजन की कंसंट्रेशन बहुत ज़्यादा होती है। और क्यों? क्योंकि क्रेब्स साइकिल भी जो है वो इसी जगह हो रहा होता है, तो हाइड्रोजन की जो कंसंट्रेशन है वो बहुत ज़्यादा होती है। अब जैसे ही ये टू electrons जो हैं ये जाएंगे कॉम्प्लेक्सेस में, तो यहाँ पर कॉम्प्लेक्सेस की प्रोटीन जो हैं इन electrons की एनर्जी को यूज़ करेंगी और हाइड्रोजन एटम्स को पंप आउट करेंगी इनटू इंटर मेम्ब्रेन स्पेस में। क्या करेंगी?
कॉम्प्लेक्सेस में प्रेजेंट प्रोटीन जो हैं ये इन electrons की एनर्जी को यूज़ करके हाइड्रोजन को matrix से निकाल के इंटर मेम्ब्रेन स्पेस में मूव करेंगी। सो कॉम्प्लेक्स वन से भी मूव करेगी, कॉम्प्लेक्स थ्री से भी मूव करेगी और कॉम्प्लेक्स फोर से भी मूव करेगी। जैसे ही matrix से जो है हाइड्रोजन की कंसंट्रेशन कम होती जाएगी, मतलब हाइड्रोजन जो है वो रिमूव होते जाएंगे बाहर की तरफ, यहाँ पर matrix की जो है वो हाइड्रोजन की जो आ, वो है अमाउंट है वो कम हो जाएगी और इंटर मेम्ब्रेन स्पेस में हाइड्रोजन की कंसंट्रेशन ज़्यादा हो जाएगी। तो यहाँ हाइड्रोजन कंसंट्रेशन की जो अमाउंट है वो ज़्यादा होने की वजह से यहाँ पर पॉजिटिव साइन आ जाएगा और यहाँ पर हाइड्रोजन कंसंट्रेशन जो है वो कम हो जाएगी, जिसकी वजह से यहाँ पर नेगेटिव साइन आ जाएगा और यहाँ पर एक ग्रेडियंट जनरेट हो जाएगा जिसे हम कहेंगे electro chemical gradient. अब यहाँ से हाइड्रोजन जो है उसके पास कोई रास्ता नहीं है कि वो वापस matrix में आ सके। सो, यही हाइड्रोजन जो एटम्स हैं, प्रोटॉन्स हैं, ये एटीपी सिंथेज के ज़रिए एंटर होंगे इनटू matrix और एटीपी सिंथेज जो है इन हाइड्रोजन एटम की एनर्जी को यूज़ करके बनाता है एटीपी को। एटीपी जो है फॉस्फेट के साथ मिलेगा और बना देगा एक एनर्जी एटीपी और हाइड्रोजन जो है वो दोबारा से matrix में जो है वो एंटर होने लग जाएंगे, जिसकी वजह से ग्रेडियंट जो है वो पॉजिटिव होता जाएगा।
एटीपी कैलकुलेशन की बात कर लेते हैं। Electron transport chain में हमें कितनी एटीपी मिली, तो सबसे पहले देख लेते हैं एक एनएडीएच से हमारे पास कितनी एटीपी बनती है। तो एक एनएडीएच जो है हमें तीन एटीपी देता है और एक एफएडीएच टू जो है इसे हम दो एटीपी बना सकते हैं। जैसे कि हमने ग्लाइकोलाइसिस में देखा था कि दो एनएडीएच बनते हैं, तो टू का मल्टीप्लाई करेंगे थ्री के साथ तो हमारे पास सिक्स एटीपीज आएंगी ग्लाइकोलाइसिस से। क्रेब्स साइकिल की बात करें तो एट एनएडीएच बनते हैं और टू एफएडीएच टू बनते हैं। एट को मल्टीप्लाई करेंगे थ्री से, क्योंकि एनएडीएच जो है एक एनएडीएच हमें तीन एटीपी देता है, तो एट को करेंगे थ्री से मल्टीप्लाई, हमारे पास आ जाएगा twenty four ATP. Two F A D H को करेंगे टू से मल्टीप्लाई, क्योंकि एक एफ ए डी एच जो है हमें टू एटीपी देता है। So two multiply two is equal to four ATP. अब इन तीनों को कैलकुलेट कर लेंगे, six plus twenty four plus four ATP को काउंट करेंगे तो हमारे पास आएगा थर्टी फोर एटीपी। तो electron transport chain में हमें टोटल थर्टी फोर एटीपी मिलती हैं। सो ये एटीपी की calculation. So that's all about electron transport chain. उम्मीद है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, आपको वन बाय वन जो है स्टेप जो है अच्छी तरह समझ आ गया होगा। इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको न्यू वीडियो जो है वो जल्दी से मिल सके। अगर आपको कोई भी टॉपिक समझना है तो जल्दी से हमें कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि क्या टॉपिक जो आपको मुश्किल लगता है, ताकि हम आपकी हेल्प करें उस टॉपिक को अंडरस्टैंड करवाने में। So thank you for watching. अल्लाह हाफिज़।